आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ माता रानी का विशेष भोग प्रसाद हलवा और काले चने की recipe. ये बिल्कुल हलवाई स्टाइल बना है, जैसे हलवाई लोग बनाते हैं स्टेप बाय स्टेप मैंने बिल्कुल वैसे ही बनाया है। बिल्कुल देखिए आप, मेरा suji ka halwa कितना दानेदार बना है और जो मेरे चने हैं वो मसाले से कितनी अच्छी तरह से लिपटे हुए हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vlogging Wind By Ruchi में। तो यहाँ पर आपको चने जो है देखिए दो तरीके के होते हैं, ये छोटा और एक बड़ा। जब भी आप भोग का प्रसाद बनाएं तो ये बड़े दाने वाले काले चने का ही इस्तेमाल करें। इसे मैंने दो पानी से अच्छे से साफ़ करके कुकर में डाल दिया है। साथ में मैंने डाल दिया है तेज़ पत्ता और थोड़ा सा नमक। आप चाहें तो इसमें बड़ी इलायची भी डाल सकते हैं, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, लेकिन आज मैंने नहीं डाला, मेरे पास नहीं था। मैंने इसे चढ़ा दिया है कुकर में एक तरफ। और जब तक ये हमारा होता है तब तक मैं यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है हलवे के लिए। यहाँ पर मैंने दो चम्मच यहाँ पर घी ले लिया है, देसी घी, जिसमें मैं अभी अपने जो है जितने भी ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम और किशमिश, उन्हें रोस्ट कर लूँगी। आज जो मैं हलवा बना रही हूँ इसमें छोटी-छोटी ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगी, जिसमें बहुत कम घी का यूज़ करके भी हलवा बिल्कुल जगराते स्टाइल बनेगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारे ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो फ्राई हो गए, मैंने इसे बोल में निकाल लिया है। अब मैंने यहाँ पर ले लिया आधा कप सूजी। आप हमेशा जब भी लें इस तरह से हलवा बनाएं तो परफेक्ट मेजरमेंट से बनाएं। अगर आपके पास इस तरह का मेजरमेंट कप ना हो तो एक कोई कटोरी सेट कर लें, उसी से सारी चीज़ें नाप के लें। तो यहाँ पर मैंने आधा कप सूजी ले लिया है, उसे मैं अब यहाँ पर घी में भून रही हूँ। आप देख रहे हैं घी मैंने अभी बहुत कम डाला है क्योंकि मैं यहाँ घी बैचेस में डालूंगी। तो यहाँ जब तक हमारा सूजी भून रहा है मैंने उसी कप से एक कप यहाँ पर चीनी ले ली है। साथ में इसी कप से मैं यहाँ पर तीन कप इसमें पानी डाल रही हूँ। आप एक कटोरी जो सेट करें उसी से सारी चीज़ें नाप के लें जैसे मैं ले रही हूँ। यहाँ पर इसे मैंने एक तरफ गैस पर चढ़ा दिया है क्योंकि मैं इसे बॉयल करूँगी और थोड़ा सा इसमें मैंने केसर डाल दिया है। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें, अदरवाइज स्किप कर दें। और यहाँ पर मेरी सूजी जो भुन रही थी मैंने इसमें दो चम्मच घी और ऐड कर दिया है, देसी घी। तो यहाँ पर जैसे मैं बता रही हूँ सेम स्टेप बाय स्टेप आपको ऐसे ही हलवा बनाना है। और यहाँ पर आप देखिए मेरे पानी का जो कलर है वो कितना अच्छा आया है। यहाँ पर आपको एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ पानी को बॉयल करना है चीनी के साथ। तो यहाँ पर मेरा जो सूजी है वो अच्छे से भुन गया था, इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगी थी। अब यहाँ पर बॉयल पानी को आपको इसके अंदर धीरे-धीरे करके डालना है क्योंकि हमारी कढ़ाई भी गर्म है और पानी भी बहुत ज़्यादा गर्म है। आपने अगर एक साथ डाल दिया तो छिट्टे आपके ऊपर आ सकते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर आपको लो फ्लेम पर इसे धीरे-धीरे पकाना है। इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच घी और ऐड कर दिया है। तो धीरे-धीरे करके मैं थोड़ा-थोड़ा घी इसमें ऐड कर रही हूँ। आपको इस बात का ध्यान रखना है, सेम स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही बनाना है। और हमारा पानी थोड़ा रिड्यूस हो गया था, फिर एक चम्मच घी मैंने इसमें और ऐड कर दिया। तो आप देख पा रहे होंगे हमारा जो हलवा है वो कितना अच्छा दानेदार बना है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल बना है। यहाँ पर एक चम्मच घी अब और ऐड होगा। हमारा जो हलवा है वो ऑलमोस्ट रेडी है।
यहाँ पर अगर आप इस तरह से घी डालते हैं तो बहुत कम घी में आपका बहुत अच्छा हलवा बनकर रेडी होता है। इतने हलवे में मेरी आधी कटोरी घी यूज़ हुआ था। अब मैंने यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं इसमें और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने गार्निशिंग के लिए बचा दिए हैं। तो हमारा हलवा जो है वो बिल्कुल बनकर रेडी है और बहुत ही अच्छा लाजवाब हलवा बना है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे कहने से। यहाँ पर मैंने जो बाकी ड्राई फ्रूट्स बचे थे वो इसमें ऐड कर दिए हैं। आप इसका टेक्सचर देख पा रहे होंगे कि कितना अच्छा ये देखने में लग रहा है और माता रानी का भोग प्रसाद है तो खाने में तो अच्छा ये होगा ही। यहाँ पर मैं आपको निकाल कर दिखा देती हूँ थोड़ा सा ये कितना दानेदार बना है, कितना परफेक्ट बना है। अगर आप इसी तरह मेरे बताए हुए मेजरमेंट के साथ बनाएंगे तो आपका हलवा भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बिल्कुल परफेक्ट बनेगा।
इस recipe
recipe को एक बार मेरे तरीके से घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा इस नवरात्रि। तो आप आ रही है काले चने बनाने की, तो चना हमारे यहाँ अच्छे से गल गया था। मैं आपको दिखा देती हूँ, बिल्कुल ऐसा ही टेक्सचर हमें चाहिए। यहाँ पर पानी जो मैंने डाला था बहुत ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालना था क्योंकि हमें इसके सूखे चने बनाने हैं। तो यहाँ एक कप अगर आपका चना है तो दो कप ही पानी आपको डालना है।
अब
यहाँ पर आपको एक कढ़ाई लेनी है, उसमें आपको डालना है सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल। और ऑयल का यूज़ भी आपको इसमें बहुत कम करना है क्योंकि चने ऑयल सोक नहीं करते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच जीरा डाल दिया था और उसके तड़कते ही मैंने यहाँ पर पानी सहित अपने छोले जो हैं वो काले चने ऐड कर दिए हैं इसमें। आप सोच रहे होंगे हमें सूखे चने बनाने हैं तो पानी क्यों ऐड किया है। ऐसा करने से पानी जो है मसालों के साथ रिड्यूस होता है तो इससे एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और मसाले आपके जलते नहीं हैं, बहुत अच्छे से पकते हैं। मसालों में मैंने यहाँ पर एक चम्मच सब्जी मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला यूज़ किया है। लास्ट में अभी मैं इसमें एक सीक्रेट मसाला भी डालूंगी, लेकिन अभी पानी को आपको रिड्यूस करना है मसालों के साथ अच्छी तरह से, और जैसे ये रिड्यूस होगा आपको दिखेगा इसका टेक्सचर जो है बहुत अच्छा आ गया। ये देखिए हमारा पानी जो है रिड्यूस हो चुका है, मसाले कितने अच्छे से कोट हो गए हैं चने के ऊपर। और ये हमारा जो है सीक्रेट मसाला जो है अशोक के छोले मसाले, जगराते वाले जो आप काले चने खाते हैं उसमें हलवाई इसी मसाले का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर तीन चम्मच मैंने छोले मसाले डाल दिए हैं अशोक के। आप भी ऐसे एक बार बनाकर देखिएगा, आपके जो छोले हैं वो खाकर हर कोई बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेगा क्योंकि ये बिल्कुल जगराते वाले चने के जैसे लगते हैं, बिल्कुल इनका टेस्ट और अरोमा बिल्कुल वैसा ही होता है। तो यहाँ पर मैं नमक दोबारा डालना भूल गई थी, मैंने एक चम्मच डाल दिया है फिर से, और एक चम्मच मैंने यहाँ पर खटाई डाल दी है। नमक हमने पहले भी डाला हुआ था तो आप ध्यान से ही डालिएगा। और आप देख पा रहे होंगे मेरे चने जो हैं वो कितने अच्छे लग रहे हैं, कितने अच्छी तरीके से मसाले से कोट हो गए हैं। तो यहाँ पर मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। इस नवरात्रि एक बार आप मेरे बताए हुए तरीके से और टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करके ये काले चने और हलवे की recipe बनाकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट और टेस्टी बनेंगे। अगर आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। आप मुझे कौन सी सिटी से देख रहे हैं ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching and don't forget to subscribe.